हेलो बच्चों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Vivek Singh Classes में। मेरे प्यारे बच्चों, आपने ये अनुभव किया होगा कि physics के कुछ कॉन्सेप्ट में मैथ के कुछ विशेष कॉन्सेप्ट का यूज किया जाता है जो हम नाइन और टेंथ में नहीं पढ़े होते हैं। ठीक है, अब उन कॉन्सेप्ट का सडनली अगर यूज आपके क्लासरूम में होता है या आपके बुक में लिखा होता है तो उसको समझने में थोड़ी सी परेशानी होती है। इस परेशानी को दूर करने के लिए हम आपको दो या तीन वीडियो का एक सीरीज प्रस्तुत करेंगे जिसमें मैथ के उन टॉपिक्स को समझाने का प्रयास करेंगे सरल भाषा में, जिनका physics में फ्रिक्वेंटली यूज किया जाता है, अक्सर प्रयोग किया जाता है। बच्चों, सबसे पहले हम आपको ये समझाने चलेंगे कि Differentiation क्या होता है, अवकलन क्या होता है। बच्चों, अवकलन उस स्थान पर प्रयोग किया जाता है physics में जहां पर परिवर्तन होता है, जहां पर चीजें चेंज होती हैं। जैसे मान लो अगर हम आपसे डिफिनीशन पूछे त्वरण का क्या डिफिनीशन है, एक्सेलरेशन का क्या डिफिनीशन है, तो आप बड़े इजीली बता सकते हो कि rate of change of velocity, वेग परिवर्तन के दर को त्वरण कहते हैं। तो जहां पर वेग में, वेलोसिटी में परिवर्तन हो रहा है समय के सापेक्ष, इसलिए बच्चों यहां पर हम लोग Differentiation यूज करेंगे, कर सकते हैं। इसी तरह से अगर आपसे कोई पूछे कि फोर्स को डिफाइन करो, फोर्स का डिफिनीशन आपके पास दो होगा, लेकिन जो फोर्स का मेन डिफिनीशन है वो ये है rate of change of momentum, linear momentum यहां पर यूज किया जाता है, रेखीय संवेग। रेखीय संवेग के मान में परिवर्तन के दर को बल कहते हैं। तो चूंकि यहां भी संवेग के मान में परिवर्तन हो रहा है समय के सापेक्ष, इसलिए यहां पर भी हम Differentiation का यूज कर सकते हैं। तो physics में ऐसे हर उस स्थान पर, हर उस न्यूमेरिकल में, हर उस कॉन्सेप्ट में हम Differentiation का यूज कर सकते हैं जहां पर चेंज हो रहा हो, जहां पर बदलाव हो रहा हो, जहां पर परिवर्तन हो रहा हो। तो चलो बच्चों स्टार्ट करते हैं Differentiation, अवकलन को समझना। यहाँ अवकलन को हम लोग केवल उतना ही समझने का प्रयास करेंगे जितने से मेरे physics का हर वो सवाल सॉल्व हो जाए जो बड़े से बड़े कंपटीशन में, यूपी बोर्ड में और आपके बुक में हैं। तो Differentiation गणित का चूंकि एक प्रकार है, गणित का एक टाइप है, गणित का एक सिद्धांत है, तो हर सिद्धांत का शुरुआत उसके सिंबल से होता है, उसके प्रतीक से होता है। तो बच्चों Differentiation का जो प्रतीक होता है, अवकलन का जो सिंबल होता है, वो होता है d बाई डी एक्स। जैसे आप साइन एक सिंबल लिखते हो, लॉग एक सिंबल लिखते हो, उसी तरह से d बाई डी एक्स ये पूरा Differentiation अवकलन का सिंबल होता है। लेकिन जिस तरह से साइन लिख दो तो ये यूजलेस है, मीनिंगलेस है। लॉग लिख दो इसका कोई मतलब नहीं। उसी तरह से डी बाई डी एक्स लिख दो तो इसका कोई मतलब नहीं होगा, ये केवल सिंबल मात्र है, ये केवल प्रतीक मात्र है। तो इसके साथ आपको कुछ लिखना होगा, ठीक। तो यहां पर मान लो हम लोग लिख दिए y, तो इसे पढ़ेंगे क्या, Differentiation ऑफ y, y का अवकलन किसके रिस्पेक्ट में, विद रिस्पेक्ट टू x। फिर से एक बार बोल रहे हैं, सुनिएगा, Differentiation ऑफ y, y कोई फलन हो सकता है, कोई इक्वेशन हो सकता है जो किस पर डिपेंड करे, x पर डिपेंड करे, ठीक। तो differentiation of y with respect to x, x के सापेक्ष y का अवकलन। फिर से सुनिएगा, y का differentiation, differentiation of y with respect to x, x के सापेक्ष y का Differentiation. ऐसे मान लो लिखा हो dy by D T का भी लिखा हो, तो इसे आप क्या पढ़ोगे, Differentiation ऑफ y, y का Differentiation किसके रिस्पेक्ट में, किसके सापेक्ष, विद रिस्पेक्ट टू टाइम। तो आप सिंबल समझ गए होंगे, आप सिंबल का बोलना समझ गए होंगे कि सिंबल को कैसे बोला जाएगा। एक बार और लास्ट बार फिर से देखिएगा, Differentiation of y with respect to t, differentiation of y with respect to x, यहां थीटा लिखा होगा तो विद रिस्पेक्ट टू हो जाएगा थीटा, ठीक। Y का अवकलन x के सापेक्ष, y का अवकलन समय t के सापेक्ष, ठीक। अब बच्चों जब सिंबल हो गया तो मैथ तो बेस्ड होता है फार्मूलों पर, इनके फार्मूलों को देखा जाए और आपसे रिक्वेस्ट रहेगा और ये आशा रहेगा मेरा कि आप इन फार्मूलों को बहुत ही अच्छे ढंग से याद कर लोगे, क्योंकि अगर आपको फार्मूला याद रहा तो आप बड़े इजली Differentiation का यूज न्यूमेरिकल्स में या थियरी में कर सकते हो। तो सबसे पहला जो फार्मूला हम लोग यूज करेंगे वो किसी कांस्टेंट का Differentiation करने की कोशिश करेंगे, एक ऐसे संख्या का, एक ऐसे फिजिकल क्वांटिटी का Differentiation करना सीखेंगे जिस कांस्टेंट हो, जिसके मान में वैल्यू, जिसके वैल्यू में कोई परिवर्तन ना हो, ठीक। तो कांस्टेंट को अमूमन हम लोग सी से लिखते हैं, तो किसी कांस्टेंट का Differentiation अगर करेंगे तो आपको मिलेगा जीरो, क्योंकि अचर कांस्टेंट में कोई परिवर्तन ही नहीं होगा, तो जब परिवर्तन नहीं होगा तो Differentiation नहीं होगा। Differentiation जैसा हमने आपको पहले ही बोला कि Differentiation तो आप वहां करोगे जहां परिवर्तन हो, अब परिवर्तन ही नहीं होगा तो Differentiation क्यों होगा। तो सी यहां पर कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट का Differentiation आप करोगे तो आपको मिलेगा जीरो। तो फर्स्ट फार्मूला Differentiation का अवकलन का हो गया जीरो। बच्चों साथ साथ नोट करते चलिएगा, फार्मूलों की संख्या ज्यादा है, तो साथ साथ नोट करिएगा, समझते रहिएगा, तो आपको आसानी से Differentiation समझ में आ जाएगा। और कुछ बच्चों को तो इतना समझ में आ जाएगा कि वो मैथ के बच्चों को चैलेंज भी कर देंगे कि उनका Differentiation मैथ के Differentiation से अधिक है, मैथ के बच्चों के Differentiation से बेटर है। तो चलिए, कांस्टेंट का Differentiation होता है जीरो। क्यों जीरो होता है? क्योंकि उसमें कोई बदलाव नहीं होता, उसमें कोई चेंज नहीं होता है। अगर किसी फंक्शन में कोई फंक्शन है, लेट्स से एफ एक्स, ठीक, एक्स का कोई फंक्शन है, इसमें कांस्टेंट का मल्टीप्लिकेशन है। पहले फार्मूले को देखना, पहले फार्मूले में कांस्टेंट अकेला है, लेकिन दूसरे फार्मूले में कांस्टेंट का मल्टीप्लिकेशन है। जैसे मान लो लिखा हो थ्री, तो थ्री तो हो गया कांस्टेंट, लेकिन मान लो लिखा हो थ्री एक्स, तो यहां पर x का कोई इक्वेशन है, x का कोई पद है, x का कोई फलन है, उसमें कांस्टेंट का मल्टीप्लिकेशन है, ये कहना चाह रहे हैं। तो जो कांस्टेंट टर्म है ना, उस कांस्टेंट टर्म को आप Differentiation के बाहर लिखोगे। मतलब यह है कि आप थ्री का Differentiation करोगे तो कितना मिलेगा, जीरो। लेकिन थ्री एक्स का जब Differentiation करोगे तो आपको जीरो नहीं मिलेगा, क्योंकि थ्री एक्स कांस्टेंट नहीं है, एक्स में थ्री का मल्टीप्लिकेशन किया हुआ है, तो इस कांस्टेंट टर्म को आप क्या करोगे, Differentiation के बाहर लिखोगे। ठीक, तो जब कभी किसी यक्स के फलन में, किसी पद में कांस्टेंट का मल्टीप्लिकेशन किया गया होगा तो आप उसे Differentiation के बाहर कर लोगे। यहां बच्चों बोल रहे हैं मल्टीप्लिकेशन, लेकिन अगर मान लो वन बाई थ्री लिखा होता इस थ्री की जगह पर तो, तो क्या आप बाहर नहीं करते Differentiation साइन के? अगर आप ध्यान से देखो तो यक्स में थ्री का डिवीजन किया गया है ना, यक्स बाई थ्री। आप इसको ऐसे भी कह सकते हो कि यक्स में वन बाई थ्री का मल्टीप्लिकेशन किया गया है, तो डिवीजन भी मल्टीप्लिकेशन का कह सकते हो, एक टाइप है, एक प्रकार है। तो वन बाई थ्री को हम बाहर कर लेंगे, यानी कि अगर यक्स में, यक्स के पद में, यक्स के फलन में किसी कांस्टेंट का इनटू है, मल्टीप्लिकेशन है या डिवीजन है, तो Differentiation से उसे आप बाहर कर लेना। ठीक, अगर तीसरा formula d by d x of x, x का ही Differentiation x के रिस्पेक्ट में किया जाए तो आपको मिलता है वन। जैसे मान लो लिखा हो d t by d t one, d theta by d theta one, तो किसी पद का उसी के रिस्पेक्ट में, x का x के रिस्पेक्ट में अगर आप Differentiation करोगे तो आपको मिलेगा वन। अगर दो या कई पदों का बच्चों सम हो, योग हो, तो आप क्या करोगे, उनका अलग अलग Differentiation करके जोड़ दोगे। इसी तरह से अगर डिफरेंस हो, अंतर हो, तो आप अलग अलग डिफरेंस करके घटा दोगे। यानी कि अगर प्लस होगा तो अलग अलग Differentiation करके प्लस करेंगे, और अगर माइनस होगा तो अलग अलग Differentiation करके माइनस कर देंगे। जैसे F1, तो F1 का Differentiation आप x के रिस्पेक्ट में अलग कर लो, F2 का Differentiation अलग कर लो, और दोनों का अलग अलग Differentiation करके ऐड कर दो। इसी तरह से अगर माइनस का यूज किया गया हो, यानी कि माइनस हो, घटाया गया हो फलनों को, तो आप Differentiation अलग अलग करके माइनस कर दो। ठीक, तो अगर प्लस है तो अलग अलग Differentiation करके प्लस कर देंगे, और माइनस है तो अलग अलग Differentiation करके माइनस कर देंगे। ठीक, जैसे मान लो कहीं लिखा हो d by d x of three x square plus five x, तो यहां पर दो फलन हैं, दो पद हैं, बीच में प्लस का सिंबल है, तो हम पहले का Differentiation करेंगे, फिर दूसरे पद का Differentiation करेंगे, और प्लस है तो प्लस कर देंगे, और अगर यहां पर माइनस होता तो हम माइनस कर देते। इसी तरह से जितने भी इसमें पद होते उन सबका अलग अलग Differentiation करके अगर प्लस होता तो प्लस साइन लगा देते, और अगर माइनस होता तो माइनस साइन लगा देते। ठीक, तो ये प्लस माइनस का हो गया। इसी तरह से इनटू का, अगर दो पदों के बीच में इनटू का सिंबल है या दो पद गुणा के रूप में लिखे गए हैं तो इनका Differentiation आप कैसे करोगे। यहां पर रूल क्या है, पहले पद का जैसे है वैसे आप लिख लेना, यानी कि फर्स्ट फलन, पहला फंक्शन नोट कर लेना, सेकंड का Differentiation करना प्लस सेकंड को लिखना और फर्स्ट का Differentiation करना। फिर से देखिए और याद करिए मेरे साथ साथ, दो पदों का Differentiation है, दो पदों का अवकलन है, तो आप करोगे क्या, पहले पद को जैसे था वैसे नोट डाउन करोगे, वैसे नोट करोगे, दूसरे का Differentiation करोगे, F2 का Differentiation प्लस F2, दूसरे पद को लिखोगे, फिर पहले का Differentiation, यानी कि एक का Differentiation करेंगे, दूसरे का मल्टीप्लीकेशन करेंगे, दूसरे का Differentiation करेंगे तो पहले से मल्टीप्लीकेशन करेंगे। ठीक, जैसे मान लो अगर कहीं पर लिखा हो d by d x of sine x log x, ठीक, बीच में इंटू है, दो अलग अलग एक्स के पद है, दो अलग अलग एक्स के फंक्शन है, तो आप इसमें से मान लो पहला ये है, दूसरा ये है, लिखने की कोई जरूरत नहीं, जो पहले लिखा होगा वो पहला ही पद बोला जाएगा, जो बाद में लिखा होगा वो सेकंड हो जाएगा। तो आप करोगे क्या, फर्स्ट को जैसे है वैसे नोट करोगे, यानी कि साइन एक्स, सेकंड का Differentiation करोगे लॉग एक्स प्लस उल्टा लिखो log x और फर्स्ट का Differentiation साइन एक्स। पहले पद को नोट डाउन किया गया, सेकंड का Differentiation सेकंड को लिखा गया, फर्स्ट का Differentiation, ठीक। तो जब हम फर्स्ट का Differentiation करेंगे तो सेकंड का मल्टीप्लाई करेंगे, जब हम सेकंड का Differentiation करेंगे तो फर्स्ट का मल्टीप्लिकेशन करेंगे। तो ये प्लस माइनस का रूल हो गया, इनटू का रूल हो गया। अब डिवीजन देखते हैं, d by d x of f by g, ये दोनों एक्स के फंक्शन हैं, तो इसका रूल क्या है, g Differentiation of f minus f Differentiation of g by g square, g into Differentiation of f minus f Differentiation of g by g square. तो प्लस का हो गया Differentiation, माइनस का Differentiation हो गया, दो पदों के बीच में इनटू है उसका Differentiation हो गया, दो पदों के बीच में डिवीजन है उसका Differentiation का फार्मूला मिल गया। चलो इसकी प्रैक्टिस कर लो। D by d x of, मान लो यही क्वेश्चन हो sine x by log x, तो फार्मूला ध्यान से देखो, एफ की जगह पर क्या है, जी की जगह पर क्या है, और उसको अप्लाई करो। लिखोगे जी, जी की जगह पर है लॉग एक्स, तो log x Differentiation of f, f की जगह पर साइन एक्स है, माइनस एफ, एफ की जगह पर sine x, Differentiation of log x, g की जगह पर by g square log x का स्क्वायर, ठीक। G Differentiation of f minus f Differentiation of g by g square. तो ये कुछ बेसिक रूल हैं प्लस के, माइनस के, इनटू के और डिवीजन के। अब आओ कुछ फार्मूलों की बात करते हैं, Differentiation का फार्मूला कि Differentiation को आप सॉल्व कैसे करोगे। तो सबसे पहले हम लोग फार्मूला जो कॉमनली यूज होगा x to the power n, जहां पर n कोई भी नंबर हो सकता है, कोई भी नंबर का मतलब प्लस भी हो सकता है, माइनस भी हो सकता है, फ्रैक्शन में भी हो सकता है, पूर्ण नंबर, पूर्णांक, होल नंबर भी हो सकता है, कोई भी नंबर हो सकता है। इसका Differentiation जब करोगे तो आपको वैल्यू मिलेगी n x power n minus one, ठीक। यहां जहां पर एन कोई भी नंबर हो सकता है, तो चलो इस फार्मूले की प्रैक्टिस करते हैं एक दो क्वेश्चन को देख करके, एकदम ओरल, बहुत ही समझ सकते हो कि इजी मेथड है Differentiation का, बस फार्मूला याद होना चाहिए। अगर आप एक्स क्यूब का Differentiation करो तो पहले बच्चों ये पहचान लेना कि यहां पर लिखा हुआ जो भी फंक्शन है, जो भी पद है, वो और यहां का लेटर या अक्षर दोनों मैच करना चाहिए। अगर मैच नहीं करेगा तो वहां पर कोई दूसरा मेथड यूज करेंगे हम लोग। तो यक्स यहाँ है, यक्स यहाँ है, हम यक्स के फंक्शन को यक्स के रिस्पेक्ट में ही Differentiation कर सकते हैं। इसलिए देखो फार्मूले में यहाँ यक्स लिखा है तो यहाँ पर भी यक्स लिखा है। अगर यहाँ टी लिखा होगा तब यहाँ टी भी होगा, ठीक। तो जिस फंक्शन, जो फंक्शन जिस वेरिएबल पर डिपेंड करेगा उसी के रिस्पेक्ट में हम Differentiation करेंगे। ये यक्स का फलन है तो यक्स के रिस्पेक्ट में Differentiation करेंगे, टी का फलन होता तो टी के रिस्पेक्ट में Differentiation करते। जोर मत डाले दिमाग पर, जो लोग बायो से हैं, मैथ वाले आप प्रैक्टिस कर ही सकते हो, करते ही होगे, लेकिन physics में बहुत ज़्यादा आपको Differentiation नहीं यूज करना है, मोस्टली दो तीन फार्मूलों का ही यूज करना है, आप इजीली समझ लोगे उसे। तो यहां पर x to the power three लिखा है, एन की जगह पर देखो थ्री लिखा है, तो आप सॉल्व कैसे करोगे? थ्री, ठीक, एन की जगह पर three, three x to the power three minus one, three में से वन आप माइनस करोगे टू, ठीक, तो इसका सोल्यूशन हो जाएगा three x to the power two. बच्चों आप अंडर रूट के बारे में विधिवत जानते होंगे कि अंडर रूट का मतलब पावर वन बाई टू, तो एन की जगह पर वन बाई टू लिखा हुआ है, सॉल्व करोगे तो हो जाएगा वन बाई टू। फार्मूला देखते रहना, x to the power one by two minus one, one by two में से वन माइनस करोगे तो आ जाएगा x to the power minus one by two, minus one by two को आप नीचे ला सकते हो तो हो जाएगा x to the power one by two, और वन बाई टू का मतलब होता है अंडर रूट। तो ये सॉल्व हो गया। इसी तरह से x के पावर में जो भी चीजें लिखी होंगी, नंबर लिखा होगा, उसको आप इस मेथड से सॉल्व कर लेना। D by d x of e to the power x, e to the power x, यह एक ऐसा फंक्शन है e to the power x, ठीक, जिसका Differentiation और जिसका इंटीग्रेशन दोनों सेम आता है, मतलब e to the power x का इंटीग्रल भी और e to the power x का Differentiation भी e to the power x ही मिलता है, a to the power x। इन सब की प्रैक्टिस एक बार फार्मूला देख लेते हैं फिर करते हैं। A to the power x का Differentiation होता है a to the power x log a। प्यारे बच्चों लाग के बेस में भी कुछ लिखा होता है, बेस मीन्स यहां नीचे, ठीक। अगर Differentiation और इंटीग्रल में, Differentiation और इंटीग्रेशन में बेस में कुछ नहीं लिखा है, it means वहां पर ई है, ठीक, ई छुपा रहेगा। तो पहली बार हम आपको बता रहे हैं इसलिए यहां पर ई लिख रहे हैं, अदरवाइज अगर कहीं लाग के बेस में कुछ नहीं लिखा है तो इसका मतलब वहां पर ई है, ठीक।
D by d x of log x. अब देखो यहाँ पर हम कुछ नहीं लिख रहे हैं, तो यहाँ कुछ नहीं लिख रहे हैं, इसका मतलब यहाँ पर ई छुपा हुआ है, तो हम पूरा बोल रहे हैं क्या लिखा हुआ है, differentiation of log x, base में क्या है, ई, ई लिखा नहीं होता है, लेकिन ये रूल कहाँ पर फॉलो किया जाता है, ये रूल केवल Differentiation और इंटीग्रेशन में ही फॉलो किया जाता है कि अगर बेस में लॉग के कुछ नहीं लिखा है तो वहाँ पर ई छुपा है, ठीक। इसका Differentiation होता है one by x, d by d x of log x base a. अब ए की जगह पर कोई नंबर हो सकता है, अभी इसको यहाँ पर एक्सप्लेन कर रहे हैं, पहले फार्मूला देख लो। इसका Differentiation होता है लॉग एक्स बेस ए का one by x log e base a, ठीक। मान लो कोई आपसे कहे कि सॉल्व करो, Differentiation करो d by d x of x base में फाइव लिखा हो, अगर कुछ नहीं लिखा हुआ है तो ये वाला फार्मूला यूज करेंगे। अगर कोई नंबर लिख दिया है तो क्या आप लिखोगे वन बाई एक्स, इसका सोल्यूशन होगा लॉग ई और बेस में ए के स्थान पर फाइव लिखा है तो आप भी ए के स्थान पर फाइव लिखोगे, तो ए कोई भी नंबर हो सकता है, यहाँ पर ए कांस्टेंट टर्म है, ठीक। अगर कुछ नहीं लिखा हुआ है तो वहां पर ई माना जाता है, ई भी बच्चों कांस्टेंट ही है, लेकिन वो एक अलग टाइप का, एक खास टाइप का कांस्टेंट है जिसे फिर कभी देखा जाएगा, समझा जाएगा। अभी पूरा फोकस Differentiation के फार्मूलों पर रखते हैं। तो x to the power n हो गया, e to the power x हो गया, e to the power x हो गया, ये तीन फार्मूलों में पावर है, लॉग के दो फार्मूले हो गए। अब आओ कुछ ट्रिग्नोमेट्रिकल फार्मूलों को देखे जाए। D by d x of sine x, sine x का Differentiation होता है कॉस एक्स, कॉस एक्स का Differentiation minus sine x, Differentiation of tan x, sec square x, Differentiation of cot x minus cosec square x, Differentiation of sec x, sec x tan x, Differentiation of cosec x minus cosec x cot x. तो इतने फार्मूले आपको एकदम से याद रखने हैं अगर आप physics के कॉन्सेप्ट को बेटर ढंग से या physics के न्यूमेरिकल को अच्छे ढंग से लगाना चाहते हो तो, ठीक है। साइन एक्स का कॉस एक्स, कॉस एक्स का minus sine x, tan x का sec square x, cot x का minus cosec square x, sec x का sec x tan x, cosec x का minus cosec x cot x. प्यारे बच्चों इस फार्मूले को जरा ध्यान से देखना, इसमें जिसका शुरुआत सी से हुआ होगा उसका Differentiation माइनस आया होगा, जैसे कॉस कॉट और कोसेक, इन तीनों का प्रारंभ, इन तीनों के शुरुआत में सी लेटर है, इसका आंसर Differentiation में हमेशा निगेटिव आएगा। कॉस का निगेटिव मिलेगा, कॉट का निगेटिव आंसर आएगा और कोसेक का निगेटिव आंसर आएगा। अब अगर फार्मूले आप नोट कर लो, इसीलिए कहते साथ साथ आप चलते रहना मेरे, तो कुछ चलो प्रैक्टिस करते हैं इनकी, ठीक। कुछ फार्मूले इस साइड के फार्मूले आपके सामने रहेंगे, यहां हम मिटा रहे हैं और कुछ प्रश्नों का चलिए प्रैक्टिस करते हैं कि कैसे आप Differentiation करोगे। बस फार्मूलों का खेल है, बार बार हमने आपसे कहा। मान लो बच्चों आपके पास y is equal to लिखा हुआ है three x square plus five x minus two, इसका Differentiation करो। तो इसका Differentiation आप किसके रिस्पेक्ट में करोगे, पहले ये चीज क्लियर कर लो। ये जो y है, y का Differentiation हमको करना है, किसके रिस्पेक्ट में करेंगे, किसके सापेक्ष करेंगे। तो ये y किस पर डिपेंड करता है, x पर डिपेंड कर रहा है ना। x की वैल्यू आप चेंज करोगे, y की वैल्यू चेंज हो जाएगी, इसलिए हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू x। अगर यही लिखा होता s equal to three t square plus four t minus five, तो हम इसको x के रिस्पेक्ट में Differentiation नहीं करते, इसको हम t के रिस्पेक्ट में Differentiation करते, क्योंकि यह t का फंक्शन है, ये t का फलन है। अब आप समझ गए होंगे कि किसके रिस्पेक्ट में हम Differentiation करेंगे, तो हम इसको Differentiation कर रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू x, तो लिखेंगे d y by d x, y की जगह पर y की वैल्यू रख देना। अब देखो यहां पर तीन पद हैं, पहला जो है वो है थ्री एक्स स्क्वायर, सेकेंड पद है वो है फाइव एक्स और थर्ड है माइनस टू। ये तीन पद हैं, इसके बीच में एक में प्लस है एक में माइनस है। तो अभी हमने आपको क्या समझाया कि अगर फलन के बीच में प्लस या माइनस है तो आप अलग-अलग Differentiation करके उसे प्लस कर लेना और माइनस कर देना। तो इन दोनों का अलग-अलग Differentiation करके प्लस करेंगे, इसका माइनस कर लेंगे। D by d x of three x square plus d by d x of five x और minus d by d x of two. जहां प्लस था वहां पर प्लस लिख लिया गया, जहां माइनस था वहां पर माइनस लिख लिया गया। अब एक रूल हमने आपको यह भी समझाया है कि अगर प्योर कांस्टेंट है, प्योर कांस्टेंट का मतलब केवल नंबर नंबर लिखा है, उसके साथ कुछ और एसोसिएटेड नहीं है और कुछ और नहीं रख-, लिखा गया है, तो उस कांस्टेंट का Differentiation जीरो होगा। ये देखो टू अकेला नंबर है, अकेला कांस्टेंट है, इसकी जगह पर इसका जब Differentiation करेंगे तो इसकी वैल्यू आ जाएगी जीरो। लेकिन थ्री भी तो एक अचर अंक है, एक कांस्टेंट वैल्यू है, देखते रहना, थ्री एक कांस्टेंट वैल्यू है, तो थ्री का Differentiation क्या जीरो होगा?
अभी हमने आपको समझाया कि आप थ्री को अगर अकेला होगा तब आप उसका Differentiation जीरो करोगे, इसका तो मल्टीप्लिकेशन यक्स के फलन में किया गया है, तो जब मल्टीप्लिकेशन किसी कांस्टेंट का किया गया होगा या डिवीजन किया गया होगा तो उस कांस्टेंट टर्म को आप Differentiation साइन से बाहर लिखोगे, तो ये हो जाएगा three d by d x of x square, five बाहर हो गया, d by d x of x और टू कांस्टेंट था, इसका Differentiation हो गया जीरो। एक्स स्क्वायर, अब देखो यहां पर फार्मूला लग जाएगा, एक्स स्क्वायर, एन की जगह पर टू लिखा हुआ तो three into two x to the power two minus one one d x by d x, अभी आपको बताया कि इसकी वैल्यू आएगी वन, वो तो जीरो हो गया, यानी कि इसका Differentiation आपको मिलेगा सिक्स एक्स प्लस फाइव। बच्चों ये जरूरी होता है कि आप फार्मूला अगर याद करो तो उसके बाद प्रैक्टिस भी करो, तो प्रैक्टिस के लिए आपके physics के बुक में भी इंक्लूड कर लिया गया है। स्टार्टिंग में चैप्टर में आपके मैथमेटिकल physics है जिसमें आप यूज कर सकते हो उसको, तो इसकी प्रैक्टिस करिएगा। मैथ के बच्चों के पास तो स्पेशली बुक ही होगी Differentiation और इंटीग्रेशन की, तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। हाँ, प्रैक्टिस इतना करिएगा कि इसको आप देखो, क्वेश्चन को देखो और आप तुरंत ही ये सारे चीज जो लिखे गए हैं इसका कैलकुलेशन आपके दिमाग में हो जाए, तुरंत आंसर मिल जाए, तब आप मान के चलना कि हाँ आपका Differentiation में कमांड हो चुका है और आप physics में उसे अप्लाई कर सकते हो। ठीक, चलिए एक और प्रॉब्लम देखते हैं। मान लीजिए लिखा हो three x square minus five by x plus two, इसका Differentiation करो, तो इसमें डिवीजन वाला सिंबल है तो डिवीजन का रूल लगाएंगे, d y by d x, x के रिस्पेक्ट में Differentiation करें, एफ बाई जी लिखा था, फार्मूला एक बार हम नोट कर दे रहे हैं। होता क्या था, g differentiation of f minus f differentiation of g by g square. तो एफ और जी की जगह पर देख लो क्या लिखा है, एफ की जगह पर लिखा है three x square minus five और जी की जगह पर लिखा हुआ है एक्स प्लस टू। ठीक, तो g x plus two d by d x of three x square minus five minus f, f की जगह पर लिखा हुआ है three x square minus five d by d x of g, g की जगह पर x plus two whole divided by g square यानी कि एक्स प्लस टू का स्क्वायर। सॉल्व करो, ये हो गया d y by d x equal to, इसको हमको यहाँ पर लिखना चाहिए d y by d x. चलिए इतना आप समझ लेना। Differentiation करो मेरे साथ, x प्लस टू और थोड़ा जल्दी किया जाए। थ्री कांस्टेंट है बाहर होगा, लेकिन प्योर कांस्टेंट नहीं है, एक कांस्टेंट नंबर है। कांस्टेंट नंबर अगर है इनटू में या डिवीजन में तो उसे हम Differentiation के बाहर करते हैं। चलो बाहर कर लिया गया। एक्स स्क्वायर पर ये वाला फार्मूला लगाओ तो एक्स स्क्वायर को सॉल्व करोगे तो हो जाएगा टू एक्स का पावर टू माइनस वन यानी कि वन, टू एक्स मिलेगा। टू एक्स का थ्री में मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा थ्री टू जा सिक्स, यहाँ पर अभी हम लिख दे रहे हैं टू एक्स। फाइव अकेला कांस्टेंट है तो अगर अकेला कांस्टेंट है तो उसका differentiation zero, minus three x square minus five x, x का एक्स के रिस्पेक्ट में Differentiation करते हैं तो वन और टू तो कांस्टेंट है तो जीरो हो जाएगा, divided by x plus two का स्क्वायर, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स का मल्टीप्लाई कर लो इस एक्स में तो हो जाएगा six x square plus twelve x, six two जा ट्वेल्व एक्स, जीरो मीन्स नथिंग, खत्म हो गया। वन से मल्टीप्लाई करो लेकिन ब्रैकेट के आगे माइनस है तो चिन्ह बदलता जाएगा, three x square minus five one जा फाइव हो जाएगा, इस माइनस के कारण चिन्ह बदल करके plus five by x plus two का स्क्वायर। लाइक टर्म है, सॉल्व हो जाएगा three x square plus twelve x plus five by x plus two का होल स्क्वायर। ठीक है, तो ये डिवीजन का हो गया। इसी तरह से मान लो आपको कभी मल्टीप्लिकेशन की आवश्यकता हो, दो फलन का आपस में मल्टीप्लाई किया गया हो, इसी को मान लो three x square minus five into x plus two, y equal to three x square minus five into x plus two. चलिए इसका Differentiation करते हैं। तो इनटू अगर होता है तो Differentiation करने का क्या फार्मूला था, एक पद को जैसे है वैसे लिखेंगे, दूसरे का Differentiation करेंगे। तो पहले पद को आप लिख लो, इसका Differentiation करो, तो x का Differentiation करते हो x के रिस्पेक्ट में वन आएगा, टू का जीरो प्लस, दूसरे को नोट करो x प्लस टू, पहले का Differentiation करो तो थ्री कांस्टेंट टर्म था बाहर आएगा, एक्स स्क्वायर का Differentiation two x power one यानी कि टू एक्स, अब हम डायरेक्ट लिख दे रहे हैं सिक्स एक्स हो जाएगा, और फाइव का Differentiation कांस्टेंट है तो जीरो हो गया, यानी कि हो गया three x square minus five, one से मल्टीप्लाई हो चुका है, सिक्स एक्स से मल्टीप्लाई करो तो six x square plus twelve x. Solve कर लीजिए, six x square three x square ये दोनों लाइक टर्म हैं, एक जैसे पद हैं, तो जुड़ करके हो जाएगा nine x square plus twelve x minus five. तो प्लस माइनस हो गया, डिवीजन हो गया, इनटू हो गया।
लेकिन बच्चों इतना आसान नहीं है जितना दिख रहा है, मतलब आसान तो है, ठीक है, थोड़ा सा कठिन करते हैं, ठीक। और कठिन करने से पहले यह हम आपको समझाएं कि मैथ में फार्मूलों का ही एप्लीकेशन करना है, फार्मूलों का ही यूज करना है, आपको एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं करना है। यानी कि मैथमेटिक्स में केवल एक बने बनाए रूल होते हैं, बने बनाए नियम होते हैं, बस उसी का फॉलो करते हुए चले जाइए, आपका आंसर मिलता चला जाएगा, ठीक। ये बहुत ही इजी है। जैसे मान लो कहीं आपसे कह दे कि आप Differentiation करो लॉग ऑफ साइन एक्स का। अब ये इसे ध्यान से, पहले भी ध्यान से देख रहे होंगे, इसको और ध्यान से, इधर उधर अगर दिमाग गया होगा तो उसे फोकस करिए, कंसंट्रेट करिए, क्योंकि अब थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल हम बढ़ाने चल रहे हैं। पहली चीज, log of sine x, base में कुछ नहीं लिखा है तो इस फार्मूले का यूज करेंगे, ठीक। लेकिन प्यारे बच्चों इस फार्मूले का यूज तो हम तब करते जब यहां पर यक्स लिखा होता, वहां पर देखो यक्स नहीं लिखा है, तो जब यक्स नहीं लिखा है तो हम इसे सॉल्व कैसे करें? तो मैथ के बच्चे तो ये तो जानते ही हैं कि हम चीजों को यक्स मान लेते हैं, ठीक है। तो हम चलो उस एबिलिटी का यूज करें, उस योग्यता का यूज करते हैं कि हम हर चीज को एक्स भी तो मान लेते हैं, हमको एक्स चाहिए फार्मूला बनाने के लिए। तो थोड़ी देर के लिए मान लो कि यहां पर मेरे हाथ के नीचे यक्स छुपा हुआ है। एक एक स्टेप को बड़े ध्यान से देखिएगा, हो सकता है एक या दो सवाल में ही आप पूरी बातों को समझ लो, ठीक। तो यहां पर मेरे हाथ के नीचे यक्स लिखा हुआ है, क्यों हम मेरे हाथ के नीचे यक्स के बारे में सोचने के लिए आपसे कह रहे हैं? क्योंकि जब तक आप इसे यक्स नहीं मानोगे तब तक ये फार्मूले में चेंज नहीं होगा। मेरे पास यही तो फार्मूला है। अगर मान लो ये क्वेश्चन ऐसे लिखा होता साइन लॉग एक्स, ठीक, यह है लॉग ऑफ साइन एक्स, यह है साइन लॉग एक्स। तो अगर आप लॉग साइन एक्स का Differentiation कर रहे हो तो कैसे सोचोगे, और अगर आप साइन लॉग एक्स लिखे हुए हो तो इसका Differentiation कैसे करोगे? बस यही तो फार्मूले हैं जो आपके सामने बोर्ड पर लिखे हुए हैं। आप पहले क्या करो, मिलान करो, ये मिलाओ कि जो क्वेश्चन दिया गया है वो किस फार्मूले पर आधारित है या किस फार्मूले के जैसा है। तो जो ऊपर लिखा हुआ है लॉग साइन एक्स, वो लॉग एक्स के जैसा है, तो उस क्वेश्चन को पहले आप कन्वर्ट करो फार्मूले में। तो कन्वर्ट कैसे करोगे? साइन एक्स को एक्स मान लो, लॉग एक्स हो गया। अब इसे एक्स मान करके फार्मूला लगा दो, जो भी फार्मूला लगे, तो यही तो फार्मूला लग गया। तो यहां पर Differentiation करेंगे एक्स के रिस्पेक्ट में, इसे एक्स माने, लॉग एक्स हो गया। लॉग एक्स का Differentiation होता है वन बाई एक्स, तो एक्स की जगह पर क्या लिखा हुआ है? मेरे हाथ के नीचे ही तो एक्स लिखा हुआ था, मान करके चले हैं, तो एक्स की जगह पर लिखा है साइन एक्स, हो गया आंसर। लेकिन थोड़ा आराम से, जब भी कभी आप ऐसा करिएगा तब आप जिस पद को x एज्यूम किए हो, जिस पद को आप x माने हो, उसका एक बार फिर से Differentiation करके मल्टीप्लाई करना। मल्टीप्लाई करना है किसको, जिसे आप x मानोगे। X किसे मानोगे, जिसको x मानने पर फार्मूला बन जाए, सूत्र बन जाए। ठीक, तो साइन x को x मानने पर यह वाला फार्मूला मिल गया। इस वाले फार्मूले का आंसर होता है वन बाई एक्स, एक्स की जगह पर साइन एक्स लिखा था, ये तो हो गया। लेकिन फार्मूला बनाने के लिए हमने साइन एक्स को थोड़ी देर माना है एक्स ना, तो जब इसको आपने एक्स माना है तो जिसको भी आप एक्स मानोगे उसके Differentiation से मल्टीप्लाई करोगे। ध्यान से, सूत्र बनाने के लिए, फार्मूला बनाने के लिए जिस पद को आपको यक्स मानने की जरूरत पड़ेगी उसके Differentiation से आप मल्टीप्लाई करोगे, गुणा करोगे। ठीक, तो साइन एक्स का Differentiation क्या होता है, कॉस एक्स, तो one by sine x into cos x, आप जानते ही हो cos by sine equal to cot x होता है। ठीक, इसको देखो साइन एक्स, तब तो इस फार्मूले जैसा होगा, इसको आप मानोगे एक्स, तो साइन एक्स हो जाएगा। तो फार्मूला बनाने के लिए हमने आपसे कहा कि ये फार्मूला साइन एक्स के जैसा क्वेश्चन है, तो फार्मूला बनाने के लिए आप लॉग एक्स को मानोगे एक्स, तो चलिए इसे एक्स मानिए, सूत्र बन गया, फार्मूला बन गया। साइन एक्स का Differentiation होता है कॉस एक्स, तो आप लिखोगे कॉस एक्स, लेकिन एक्स की जगह पर लिखा हुआ है लॉग एक्स। जिसको एक्स मानते हैं फार्मूला बनाने के लिए उसके Differentiation से मल्टीप्लाई करते हैं, तो लॉग एक्स को हम लोगों ने एक्स माना है तो इसके Differentiation से मल्टीप्लाई करेंगे। लॉग एक्स बेस में कुछ नहीं लिखा है तो ई, सोल्यूशन हो जाएगा वन बाई एक्स, तो cos log x into one by x, ये इसका हो गया Differentiation. ठीक है, चलिए एक और प्रैक्टिस करिए। मान लीजिए लिखा हो a x square plus b x plus c का होल स्क्वायर, ठीक, या अंडर रूट में लिखा हो, इसका Differentiation करो। तो इसका Differentiation कैसे करेंगे? अंडर रूट का मतलब हो गया whole to the power one by two.
वन बाई टू हो गया। अब तुरंत ये मैच कराओ कि ये किस फार्मूले के जैसा है। तो पावर में कोई नंबर लिखा है ना, तो पावर में यदि कोई नंबर लिखा है तो मेरे पास पावर में केवल तीन ही फार्मूले हैं। X to the power n इसमें पावर आता है, e to the power x इसमें पावर आता है, a to the power x इसमें पावर आता है, और कहीं पर पावर यूज नहीं किया गया है। क्या यह x to the power n जैसा है, क्या यह e to the power x जैसा है, या यह a to the power x जैसा है? तो जरा फार्मूलों को बड़े ध्यान से देखना। यहां पर नंबर केवल x to the power n में यूज किया गया है, यहां पर x की जगह पर कोई नंबर नहीं लिख सकते हो। अगर आप x की जगह पर तीन चार पांच कोई नंबर आपने लिख दिया तो ये तो पूरा का पूरा प्योरली कांस्टेंट हो जाएगा और इसका Differentiation जीरो हो जाएगा। यहां पर भी a to the power x, x आप लिख सकते हो, लेकिन यहां पर कोई नंबर नहीं है। यानी कि अगर कहीं किसी का पावर संख्या लिखा हुआ है, नंबर लिखा हुआ है, तो उसको सॉल्व करने के लिए केवल एक ही फार्मूला है x to the power n। लेकिन अब आपको x मानना पड़ेगा, तो x आप मानोगे कैसे? इस पूरे ब्रैकेट को थोड़ी देर के लिए कंसीडर करो कि x लिखा है, ठीक। तो क्वेश्चन हो गया x to the power one by two, x to the power one by two. Solve करो, Differentiation करो, d y by d x, x to the power one by two को सॉल्व करोगे तो लिखोगे one by two x, x की जगह पर है a x square plus b x plus c, ठीक, x की जगह पर लिखे, लेकिन पावर एक माइनस करना है तो वन बाई टू में से आप वन माइनस करोगे तो आपको मिलेगा minus one by two. Formula बनाने के लिए जिसको भी आपने यक्स माना है, बार बार यही एक चीज बोल रहे हैं कि सूत्र बनाने के लिए जिस पद को आप यक्स मानोगे उसके Differentiation से मल्टीप्लाई करोगे, तो इसके Differentiation से मल्टीप्लाई करोगे a x square plus b x plus c, one by two a x square plus b x plus c whole to the power plus one by two, sign change हो गया, नीचे ले आए। अब तो आप इसका Differentiation कर सकते हो, ए एक्स स्क्वायर, ए कांस्टेंट है बाहर लिखोगे, एक्स स्क्वायर का टू एक्स हो जाएगा, बी बाहर होगा, एक्स का Differentiation करते हैं वन आता है, किया जा चुका है, सी कांस्टेंट है, इसमें एक्स नहीं है तो प्योर कांस्टेंट हो गया, इसका Differentiation हो गया जीरो, ये इसका सोल्यूशन हो गया, ठीक। एक और देख लो, अगर मान लीजिए लिखा हो e to the power sine of log x, ठीक, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे? फिर किस फार्मूले से मैच करता है? ये तो बहुत ही इजी है, इस फार्मूले से मैच कर रहा है। बस इसको थोड़ी देर के लिए आप मान लो एक्स, तो एक्स मानेंगे तो e to the power x हो गया, e to the power x का Differentiation e to the power x ही होगा, चलिए हो गया। लेकिन जिसको आपने x मान करके सॉल्व किया है, फार्मूला बनाने के लिए जो आपने किया है, x माना है, उसके Differentiation से मल्टीप्लाई करो तो d by d x of किसको x माना गया था, sine log x e to the power sine log x. ये भी देखो फार्मूला नहीं है, ये तो साइन एक्स के जैसा है लेकिन साइन एक्स नहीं है। तो साइन एक्स के जैसा है तो सूत्र बनाओ, पहले फार्मूला बनाओ, लॉग एक्स को एक्स मान लो, सूत्र बन जाएगा। साइन एक्स साइन एक्स का हो जाएगा सोल्यूशन कॉस एक्स, एक्स की जगह पर लिखा हुआ है लॉग एक्स, जिसको आपने माना है एक्स उसके डी बाई डी एक्स से करोगे गुणा तो हो गया e to the power sine log x into cos log x, और लॉग एक्स का हो जाएगा, अब ये तो प्योर फार्मूला हो गया वन बाई एक्स, तो वन बाई एक्स को हम शुरू में लिख दे रहे हैं, ये इसका Differentiation हो गया। प्यारे बच्चों इसकी प्रैक्टिस जितना हो सके करिएगा, जितना प्रैक्टिस करेंगे और फार्मूला याद रखेंगे उतना ही आपके लिए अच्छा होगा, स्पेशली physics वाले बच्चों के लिए। मैथ के लिए तो और ज़्यादा आपको मेहनत करनी पड़ेगी, इतने से काम नहीं चलेगा। बच्चों कभी-कभी क्या होता है, अगर आपने देखा होगा क्वेश्चन जो भी एग्जांपल हमने लिया है उसमें y इक्वल टू एक्स के पद में लिखा हुआ था। कभी-कभी क्या होता है, x अलग दिया होता है, स्पेशली physics में जहां पर टू डी मोशन होता है, दो दिशाओं में गति होती है, वहां पर यह प्रॉब्लम आ जाता है। तो कभी-कभी x अलग लिखा होता है, y अलग लिखा होता है, इसे हम पैरामेट्रिक फॉर्म कहते हैं, प्राचलिक फॉर्म कहते हैं, ठीक। तो अगर इक्वेशन अलग-अलग टर्म में डिफाइन किया गया हो, अलग-अलग पदों में लिखा गया हो, तो इसे हम पैरामेट्रिक इक्वेशन कह रहे, कहते हैं। और पैरामेट्रिक इक्वेशन का Differentiation कैसे करते हैं, मान लो कि आपके पास x इक्वल टू ए टी लिखा हुआ है, ए टी स्क्वायर और y इक्वल टू टू ए टी लिखा है। क्या हम आपको समझा रहे थे कि अभी तक जितने भी एग्जाम्पल्स हमने आपको दिए Differentiation के लिए वो सभी y इक्वल टू एक्स के पद में लिखे होते थे, लेकिन ये आपके सामने एक ऐसा एग्जाम्पल है जिसमें x t का फंक्शन है, t पर डिपेंड कर रहा है, y भी t पर डिपेंड कर रहा है, अलग-अलग हैं दोनों, ठीक। तो हम इसका Differentiation कैसे करेंगे, dy by D x कैसे निकालेंगे, x का Differentiation, सॉरी y का Differentiation x के रिस्पेक्ट में कैसे कैलकुलेट करेंगे, इसकी वैल्यू क्या होगी।
पहले इस तरह के इक्वेशन को हम लोग प्राचलिक, हिंदी में प्राचलिक, अंग्रेजी में पैरामेट्रिक इक्वेशन कहते हैं, ठीक है। तो इसको चलो डिफ्रेंशिएट करें। तो Differentiation कैसे करेंगे? हमने आपसे कहा कि कोई भी इक्वेशन डिफरेंशिएबल तब होगा जब उसमें वेरिएशन हो, चेंज हो। तो इसमें टाइम बदलते जाएंगे या टी की वैल्यू बदलते जाएंगे, एक्स की वैल्यू चेंज होती जाएगी। किसके रिस्पेक्ट में हम एक्स को Differentiation कर सकते हैं? एक्स चूंकि टी पर डिपेंड कर रहा है इसलिए इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे with respect to t। Y को भी हम with respect to t differentiate करेंगे, ठीक। तो x equal to A T square, इसको हम डिफ्रेंशिएट करेंगे, differentiation with respect to x, short में इस तरह से लिखते हैं। X के सापेक्ष आप Differentiation करो तो, सॉरी ये t का फलन है तो with respect to t differentiate करेंगे तो dx by D T हो जाएगा। A कांस्टेंट है बाहर आएगा, थोड़ा सा फास्ट किया जाए, टी स्क्वायर हो गया। फार्मूला प्यारे बच्चों यहां पर क्या लिखा हुआ था? एन एक्स का पावर एन माइनस वन, यही ना। और यहां पर समझाए क्या थे फार्मूला लिखते समय कि जो लेटर यहां लिखा हो वही लेटर यहां पर लिखा होगा, तभी आप Differentiation के इस फार्मूले का यूज कर सकते हो। तो यहां पर आपके पास टी लिखा है, यहां भी टी लिखा है, इसलिए हम फार्मूला यूज कर सकते हैं। क्या होगा, एन की जगह पर हो जाएगा टू, एक्स की जगह पर t, power two minus one, n minus one यानी कि two minus one, two minus one means one. तो जब हम x को t के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किए तो वैल्यू आया टू ए टी। इसी तरह से जरा सेकेंड इक्वेशन को y equal to two A T को चलो डिफ्रेंशिएट करते हैं विद रिस्पेक्ट टू t, क्योंकि ये भी t का ही फलन है, dy by D T. Two a यहां कांस्टेंट बाहर हो जाएगा, d by d x d t of t हो जाएगा। और आपको बताया कि d by d x of x equal to one होता है, तो t यहां लिखा है, t यहां भी लिखा हुआ है, तो जो लेटर यहां है वो लेटर यहां है, तो हम फार्मूला डायरेक्टली यूज कर सकते हैं। तो ये भी हो जाएगा वन, यानी कि हो जाएगा टू ए। लेकिन ये हम लोगों ने निकाला क्या, समझ में तो आया, लेकिन निकाला क्या गया? ये निकाला गया dx by D T, ये निकाला गया dy by D T। हमको ना तो dx by D T चाहिए, ना तो dy by D T चाहिए, हमको तो कुछ और चाहिए, हमको चाहिए dy by D x। तो थोड़ा सा दिमाग यूज करो, आप ये, अ, सोचो कि क्या किया जाए कि dy by D x आ जाए। तो इसके लिए आप क्या करो, dy by D T में dy, dx by D T से डिवाइड कर दो। dy by D x लाने के लिए dy by D T में dx by D T से डिवाइड कर दो, मिल जाएगा आपको। मतलब dy by D t D x by d t, two a, two a t, d t d t cancel, do d y by d x equal to two से टू कैंसिल, ए से a cancel, one by t. ये हो गया differentiation of y with respect to x. इसको कहते हैं पैरामेट्रिक फॉर्म, अलग-अलग अगर इक्वेशन लिखा गया हो तो, ठीक है। अब अगर आपने Differentiation करना सीख लिया, ठीक है, तो हम physics में कहां-कहां यूज करेंगे। जैसा आपको बताया कि Differentiation हर उस जगह पर यूज कर सकते हैं जहां पर वेरिएशन हो, जहां पर बदलाव हो, जहां पर चेंजेज आ रहे हों। तो physics में तो बहुत सारे डिफिनीशन आपके दिमाग में आते हो, आ रहे होंगे कि जिसमें वेरिएशन होता है, जिसमें चेंज होता है, ठीक, वहां पर हम लोग Differentiation का यूज कर सकते हैं। जैसे अगर आपसे कोई कहे कि डिस्टेंस एस, ये डिस्टेंस है, ठीक, इसको एल से भी लिखा गया होगा, एक्स से भी लिखा गया होगा, मान लो एस से लिखा गया, ये डिस्टेंस है, बस ये ध्यान में रखना। डिस्टेंस किसी ने कह दिया कि three t square plus two t है, तो आप वेलोसिटी कैलकुलेट करो कितना होगा, एक्सेलरेशन त्वरण कैलकुलेट करो कितना होगा, यदि टी की वैल्यू टू सेकेंड है, दो सेकेंड में आपको पता लगाना है कि त्वरण कितना होगा और उसी दो सेकेंड में वेलोसिटी कितनी होगी, ठीक। तो वेलोसिटी का डिफिनीशन आपको पता होना चाहिए, वही डिफिनीशन जो पहले से पढ़ते हुए आए हो, कुछ नया नहीं जानना है। और त्वरण यानी कि एक्सेलरेशन का वही पुराना डिफिनीशन आपको पता होना चाहिए। तो वेलोसिटी का होता क्या है, दूरी बटे समय, ठीक। बस आपको करना क्या है कि इसे आप d बाई डी टी कर देना। हम लोग पुराने वाले फार्मूले में एस बाई टी लिखते थे, तो आप उसी की जगह पर D S by D T कर देना। मतलब मेरे कहने का ये हो गया कि जब हम दूरी का टी के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करते हैं तो हमको वेलोसिटी मिलता है। अगर दूरी होगा तब तो यहां पर आपको स्पीड मिल जाएगा, और अगर यहां पर डिस्प्लेसमेंट होगा, डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, तो अगर आपके पास यहां पर मान लो लिखा हुआ हो डिस्प्लेसमेंट तो आपको वेलोसिटी मिलेगा, अगर आपके पास डिस्टेंस लिखा हो, दूरी लिखा हो, तो आपको यहां पर चाल मिलेगा, स्पीड मिलेगा। फिलहाल न्यूमेरिकल में दोनों को एक ही लेकर के चलेंगे। तो स्पीड अगर आपको कैलकुलेट करना हो या वेलोसिटी कैलकुलेट करना हो तो आप क्या करोगे, डिस्टेंस को टाइम के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे, यानी कि Differentiation ऑफ, किसका Differentiation of distance आर डिस्प्लेसमेंट, मतलब विस्थापन का Differentiation करो या दूरी का Differentiation करो, किसके रिस्पेक्ट में, with respect to T. Time के रिस्पेक्ट में आप जब Differentiation करोगे तो आपको अगर डिस्टेंस है तो आपको मिलेगा स्पीड, और डिस्प्लेसमेंट अगर है तो आपको मिल जाएगा वेलोसिटी। ठीक, इसी तरह से अगर आपको एक्सेलरेशन का कहें पुराना वाला फार्मूला याद हो तो बताओ क्या होगा, तो आपको याद होगा कि वेग परिवर्तन के दर को त्वरण कहते हैं, rate of change of velocity. ठीक है, तो यहां पर भी हम लोग लिख सकते हैं dv by D T. बस आपको थोड़ा ओल्ड फैशन वाले रिप्रेजेंटेशन को मॉडर्न कर देना है, डी लिख देना है परिवर्तन की जगह पर, चेंज की जगह पर। तो वेलोसिटी का जब आप Differentiation करोगे तो आपको क्या मिलेगा, एक्सेलरेशन मिलेगा, त्वरण मिलेगा, यानी कि Differentiation ऑफ वेलोसिटी, वेग का अवकलन करते हैं किसके रिस्पेक्ट में, विद रिस्पेक्ट टू टी, तो आपको मिल जाता है त्वरण। ठीक, तो अगर ये दोनों बातें आपको ध्यान में हैं और होनी भी चाहिए ये पूरी की पूरी बात, तो आप वेलोसिटी भी कैलकुलेट कर सकते हो, आप डिस-, डिस्प्लेस, अ, एक्सेलरेशन भी कैलकुलेट कर सकते हो। तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। एस गिवन है three T square plus two T, T का फंक्शन है तो इसको हम लोग Differentiation करेंगे with respect to T, D S by D T लिखेंगे, और जितना भी मेथड हमने आपको समझाया है उस मेथड का आप यूज करिए और जरा D S by D T calculate करिए, ठीक वैसे ही जैसे D Y by D X calculate कर रहे थे। तो आप जल्दी जल्दी करिए, हम धीरे धीरे कर रहे हैं, या नहीं समझ में आया तो देखिए फिर उसके बाद रिवाइज करिएगा। D by D T of three T square plus दो अलग अलग प्लस या माइनस है तो अलग अलग Differentiation करके प्लस कर लेंगे या माइनस कर देंगे। कांस्टेंट का मल्टीप्लाई किया हुआ है तो आप कांस्टेंट को बाहर करोगे, two D by D T. अब फार्मूला रखो, अगर सामने रखे होगे तो देखना, यहाँ पर फार्मूला यूज करेंगे d by d x of x to the power n, n की जगह पर टू लिखा हुआ है तो हो जाएगा एन टू एक्स, एक्स की जगह पर t, two minus one, n minus one, two में से वन माइनस करोगे तो आपको मिलेगा one. D x by D x one आता है तो d t by d t भी वन आ जाएगा, तो टू इंटू वन यानी कि हो जाएगा सिक्स टी प्लस टू, ये हो गया d S by D T. और d S by D T क्या रिप्रेजेंट करता है, वी को, तो v इक्वल टू हो जाएगा सिक्स टी प्लस टू। किस टाइम पर आपको वेलोसिटी कैलकुलेट करना है, टू सेकेंड पर, तो टू सेकेंड पर at t equal to two second v equal to हो जाएगा, जहां जहां टी है वहां पर टी की वैल्यू रख दो, ट्वेल्व प्लस टू इक्वल टू हो जाएगा 14। अगर ये सभी एम के एस में दिए हों, जैसे आपको डिस्प्लेसमेंट मान लो मीटर में मेजर किया गया है, टाइम सेकंड में, तो इसका यूनिट लिख दोगे मीटर पर सेकंड। एक्सेलरेशन कैलकुलेट करो, एक्सेलरेशन हो जाएगा dv by D T, velocity का Differentiation, वेलोसिटी यहां पर आई हुई है, यानी कि हो जाएगा d by D T of six T plus two, ठीक। तो सिक्स कांस्टेंट है बाहर हो जाएगा, d by D T of t, two pure constant है, इसका differentiation zero, d t by d t equal to one, यानी कि एक्सेलरेशन हो जाएगा सिक्स। और कितने सेकंड पर निकालना है एक्सेलरेशन, टू सेकंड पर, तो आपके पास इसमें टी है ही नहीं, अगर टी होता तो टी की जगह पर वैल्यू रखते, टी नहीं है तो टी की जगह पर वैल्यू नहीं रखेंगे। इसका मतलब यह है कि जो एक्सेलरेशन है, जो त्वरण है, वो टाइम पर डिपेंड नहीं कर रहा है, वो कांस्टेंट है, अचर है, ठीक। तो यहां पर जो त्वरण है उसके वैल्यू है six metre per second square, velocity है फोर्टीन मीटर पर सेकेंड। प्यारे बच्चों, अगर ये कहता कि प्रारंभिक इनिशियल वेलोसिटी निकालो, ठीक, तो जब कभी भी आपको इनिशियल शब्द का यूज किया गया हो, प्रारंभिक शब्द का यूज किया गया हो, तो इसका मतलब t इक्वल टू जीरो। जैसे अगर आपसे पूछे इसी क्वेश्चन में इनिशियल वेलोसिटी कैलकुलेट करो, प्रारंभिक वेग कैलकुलेट करो, तो आप t की जगह पर जीरो रखते, वेलोसिटी का ये इक्वेशन है ना, t की जगह पर जीरो रखते, प्रारंभिक वेग इनिशियल वेलोसिटी आ जाती टू मीटर पर सेकेंड। प्रारंभिक त्वरण तो t की जगह पर जीरो रख देते, इसमें t है ही नहीं, तो शुरू में भी एक्सेलरेशन सिक्स होगा, दो सेकंड के बाद भी सिक्स होगा, हर समय पर एक्सेलरेशन सिक्स ही होगा, यानी कि वो कांस्टेंट होगा। और यहाँ पर अगर आपको इनिशियल आपको पूछा जाए कि डिस्टेंस कितना कवर किया, डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ, तो प्रारंभिक जब भी पूछा जाएगा तो वहां पर t की जगह पर जीरो रखोगे तो ये भी जीरो होगा, ये भी जीरो होगा, यानी कि वो जो ऑब्जेक्ट होगा वो मूव ही नहीं किया होगा, चला ही नहीं होगा, ठीक है। तो ये तो हो गया Differentiation के द्वारा वेलोसिटी कैलकुलेट करना, एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना। बच्चों इस फार्मूले को जरा एक बार और देखो, जहां पर लिखे हैं dv बाई डी टी। अगर v की जगह पर हम v की वैल्यू रखें तो क्या होगा, इसको d बाई डी टी और वेलोसिटी आई है ds बाई डी टी, जहां पर s डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट दोनों में से कोई एक हो सकता है। इसको लिखा जाता है d two s by D T square. जो बोल रहे हैं जरा ध्यान से सुनना क्या बोल रहे हैं। इसे कहेंगे d two s, d two s means d माने Differentiation, टू मीन्स दो बार, किसका, एस का, एस डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट कोई भी चीज हो सकती है, यानी कि डिस्टेंस या डिस्प्लेसमेंट का दो बार आपको Differentiation करना है विद रिस्पेक्ट टू टी। फिर से देख लीजिएगा, फिर क्या हम समझाए, वेलोसिटी की जगह पर वेलोसिटी का वैल्यू रखे D S by D T, इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, d two s by D T square, d two s by D T square, d two s by D T square.
ठीक, यानी कि डिस्प्लेसमेंट या डिस्टेंस का दो बार Differentiation करना है टी के रिस्पेक्ट में, तब आपको मिल जाएगा एक्सेलरेशन। वेलोसिटी का एक बार Differentiation करिएगा, डिस्टेंस का दो बार Differentiation करिएगा तो आपको मिलेगा एक्सेलरेशन। ठीक, एक क्वेश्चन और देखिए, थोड़ा सा कठिन भी हो सकता है आप कह सकते हो, लेकिन अगर आपको Differentiation पता है तो वो कठिन नहीं माना जाएगा प्रैक्टिस पर अगर आपको हो तो। तो एक क्वेश्चन फिर से देखिएगा Differentiation पर। अब हम लोग फोर्स कैलकुलेट करने की कोशिश करेंगे कि फोर्स क्या होगा। मान लो यही क्वेश्चन गिवन हो, ठीक, या इस क्वेश्चन में हम बदल दें थोड़ा सा और यहां पर लिख दें टू बाई टी मीटर, ठीक, और ऑब्जेक्ट का मास गिवन हो थ्री किलोग्राम, ठीक है। तो आपसे ये कहे कि t equal to to he second पर फोर्स कितना होगा। क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा, क्या क्वेश्चन है। मास दिया हुआ है, ठीक, एस दिया हुआ है, डिस्प्लेसमेंट या डिस्टेंस का कोई भी इक्वेशन है। वैसे यहां पर हमको त्वरण एक्सेलरेशन चाहिए, त्वरण का संबंध वेलोसिटी से है, वेलोसिटी का संबंध डिस्प्लेसमेंट से है, तो ये डिस्प्लेसमेंट गिवन है एक इक्वेशन के फॉर्म में। T equal to two second पर कितना फोर्स लग रहा होगा वो चलो कैलकुलेट करते हैं। तो फोर्स इक्वल टू होता है M A, M into A, ठीक। तो चलो ए निकालते हैं, एक्सेलरेशन निकालते हैं, ठीक। चलिए कैलकुलेट करिए एक्सेलरेशन। तो सबसे पहले s इक्वल टू हो गया three T square, two by T लिखा है, थ्री टी स्क्वायर इसको हम लोग लिख सकते हैं पावर माइनस वन। Differentiation करेंगे with respect to T, three constant है बाहर हो जाएगा, T square, T square X square का क्या होगा टू एक्स होगा, तो टी स्क्वायर का हो जाएगा two T plus two, T to the power minus one, N X का पावर एन माइनस वन, तो एन की जगह पर माइनस वन, एक्स की जगह पर टी, एन की जगह पर माइनस वन है तो माइनस वन माइनस वन हो जाएगा माइनस टू, एन की जगह पर minus one minus one, T to the power minus one minus one minus two, यानी कि six T minus two by T square, या टी स्क्वायर को ऊपर ही रहने दो, अभी एक और हमको जरूरत पड़ेगा Differentiation का। ये हमको मिल गया वेलोसिटी। फिर से Differentiation करो वेलोसिटी को, तो सिक्स टी का टी के रिस्पेक्ट में Differentiation करेंगे तो मिलेगा वन, T to the power minus two का Differentiation करें तो minus two, t to the power minus two में से एक माइनस और कर दो तो माइनस थ्री हो जाएगा, यानी कि हो जाएगा six plus four t to the power minus three, ये हो गया acceleration six plus four t cube हो गया। अब आपको एक्सेलरेशन मिल गया, किस टाइम पर चाहिए, टू। अच्छा मास तो चेंज होगा नहीं, मास चाहे दो सेकंड के बाद देखोगे तो भी थ्री ही है, तीन सेकंड के बाद तो भी थ्री होगा, मास तो कांस्टेंट है, चेंज हो रहा है एस, एस चेंज होगा तो वेलोसिटी चेंज होगा, वेलोसिटी चेंज होगा तो एक्सेलरेशन चेंज होगा। तो एक्सेलरेशन टी इक्वल टू कितना वैल्यू दिया हुआ है, टू सेकेंड पर कितना एक्सेलरेशन होगा, तो ए इक्वल टू हो जाएगा six plus four by two cube. इसको सॉल्व करिए, देखिए कितना वैल्यू आता है। तो आप सॉल्व कर चुके होंगे, आएगा acceleration A equal to six, two to the power three का मतलब हो जाएगा एट, वन बाई हो गया टू, सॉल्व कर लीजिए, यानी कि thirteen by two metre per second square. Therefore force equal to हो जाएगा मास इंटू एक्सेलरेशन, मास है थ्री, एक्सेलरेशन हो गया थर्टीन बाई टू, यानी कि थर्टी नाइन बाई टू न्यूटन हो गया फोर्स। अब आप ये समझ सकते हो कि आपके physics में मैथ का कितना रोल है, मैथ का कितना इंपॉर्टेंस है, खासकर Differentiation का। अब बच्चों जब हम लोग आगे पढ़ते रहेंगे तो बीच-बीच में जहां-जहां भी Differentiation आएगा वहां हम समझाएंगे, हल्का फुल्का समझाएंगे, इतना डिटेल में नहीं समझेंगे हम लोग। लेकिन लास्ट टाइम क्या बोल रहे हैं उसको ध्यान से सुनिएगा। Differentiation का हर उस जगह पर यूज करिएगा physics में जहां पर चेंज हो रहा हो, जहां पर परिवर्तन हो रहा हो। अगर परिवर्तन होगा इसका मतलब उस क्वेश्चन को, उस कॉन्सेप्ट में Differentiation का हम यूज कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद के वीडियो में बच्चों हम आपको इंटीग्रल समझाएंगे कि इंटीग्रेशन क्या होता है, कैसे कैलकुलेट किया जाता है और उसको physics में कहाँ-कहाँ अप्लाई करते हैं। तब तक के लिए प्यारे बच्चों खुश रहिए, पढ़ते रहिए। Bye bye.